हेलो स्टूडेंट्स, तो ये आज तुम लोग का केमिस्ट्री का ये एक तीसरा चैप्टर है। जैसे तुम लोग को पहला चैप्टर हम पढ़ा चुके थे ना एटॉमिक स्ट्रक्चर, फिर उसके बाद हम पढ़ाए थे मोल कॉन्सेप्ट। अब इसके बाद ये क्या है, तीसरा चैप्टर है जो क्या है तुम लोग का ACID,BASE AND SALT है। तो ये देखो ACID,BASE SALT जो है वो खास करके केमिस्ट्री में ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो इस चीज़ को तुम लोग अच्छे से समझना, ठीक है। और अच्छे से समझने के साथ साथ इस चीज़ का नोट्स तुम लोग अपने कॉपी में अच्छे से बनाना। हर एक का डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट, रिएक्शन जितना भी हम सब लिखवाएँगे, पहले तुम लोग जो वीडियो हम बना रहे हैं उसको अच्छे से तुम लोग देखना वहाँ पे, ठीक है। और फिर उसी वीडियो को पॉज करके फिर जो लिखने का जो, जो चीज़ है उसको आराम से लिखना, ठीक है। तो चलो इस सेशन में हम लोग क्या पढ़ते हैं, हालाँकि हम लोग को तो पढ़ना है यहाँ पे तीन चीज़ पढ़ना है। एक पढ़ना हम लोग को ACID, ACID,BASE, SALT पढ़ना है, बट इस सेशन में जो हम जो हम लोग को सिर्फ एसिड पढ़ना है और एसिड में ही मेरा पूरा जो वक्त है वो चला जाएगा, और भी एसिड का बहुत सारा चीज़ पढ़ना हम लोग को, बस में गया। तो देखो अभी हम लोग डेफिनेशन पे नहीं जाते हैं, एक्चुअली एसिड होता क्या है बस वो समझो। तो एसिड क्या होता है, एक कंपाउंड होता है। एसिड क्या होता है, एक टाइप का कंपाउंड होता है। जब उस एसिड को हम लोग पानी के साथ मिलाते हैं तो क्या बनता है, एक सॉल्यूशन बनता है, है ना। तो जब भी एक एसिड को अगर हम लोग पानी के साथ मिलाते हैं तो वो एसिड पानी के अंदर डिसॉल्व होके H प्लस आयन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अगर वो कंपाउंड अगर H प्लस अगर आयन्स प्रोड्यूस करेगा तो उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे, एसिड बोलेंगे। तो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि एसिड एक ऐसा कंपाउंड है जो उसको अगर हम लोग पानी के साथ मिलाएँगे, डिसॉल्व करेंगे, तो अपने H, अपने अंदर अपने एक्वा सॉल्यूशन में, मतलब पानी वाला सॉल्यूशन में वो H प्लस आयन प्रोड्यूस करेगा। अच्छा, आयंस किसको बोलते हैं, तुम लोग को हम बोला था ना जब तुम लोग को एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ाए थे कि सपोज कर लो ए और बी नाम का कोई एक चीज़ है, इसको हम लोग ब्रेक करते हैं तो पहला वाला टूटता है प्लस में, है ना, ए प्लस, और जो सेकंड वाला टूटता है किसमें, बी माइनस में। प्लस वाला को क्या बोलते हैं, याद आया, जिसको बोलते हैं हम लोग कैटायन, है ना। आ, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, एनायन बोलते हैं, है ना। प्लस वाला को क्या बोलते हैं हम लोग, कैटायन, और माइनस वाला को क्या बोलते हैं हम लोग, एनायन बोलते हैं। और दोनों को मिला के क्या बोलते हैं हम लोग, आयंस बोलते हैं। आयंस, आयंस का मतलब जिसके ऊपर चार्ज हो, चार्ज मतलब या तो प्लस हो या फिर माइनस हो, ठीक है। तो यही यहाँ पे कि हम लोग अब देखो वहाँ पे बोला ना डेफिनेशन में, compound which contains one और more hydrogen atoms and when dissolve in water produce the hydronium. इसको देखो, इसको हम लोग बाद में समझेंगे। देखो सपोज कर लो यहाँ पे कोई एसिड है, है ना, तो एसिड वो होगा जो अपने एक्वा सॉल्यूशन में क्या प्रोड्यूस करेगा, H प्लस आयन प्रोड्यूस करेगा।
बस पाएँगे वहाँ पे। हाँ, जब भी H प्लस आयन प्रोड्यूस करेगा हमेशा याद रखोगे कि वहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज रहेगा, मतलब प्लस वाला चार्ज रहेगा, मतलब कोई भी माइनस वाला नहीं रहेगा, हमेशा क्या रहेगा, H प्लस आयन, मतलब सिर्फ हाइड्रोजन का प्लस आयन रहेगा। बस में गया, ठीक। अब, अब ये कहाँ प्रोड्यूस करेगा, अपने एक्वस सॉल्यूशन में, अपने एक्वस सॉल्यूशन। अब तुमको बोले ना एक्वस सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है कि अगर उसी एसिड को हम लोग पानी के साथ मिलाएँगे तो उसको क्या बोलेंगे, एक्वस सॉल्यूशन। सॉल्यूशन का मतलब दो चीज़ रहेगा, उसके अंदर एसिड भी रहेगा और वाटर रहेगा। तो अपने एक्वस सॉल्यूशन में क्या प्रोड्यूस करेगा, H प्लस आयन प्रोड्यूस करेगा, तब उसको क्या बोलेंगे हम लोग, एसिड बोलते हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक और बात है कि जब भी अपने एक्वस सॉल्यूशन में अगर H प्लस आयन प्रोड्यूस करता है तो ये जो होता है अनस्टेबल होता है, अनस्टेबल होता है। अनस्टेबल का मतलब ये अकेला रहना नहीं चाहता, वो किसी न किसी के साथ वो क्या करेगा, रिएक्शन करेगा। तो क्या करेगा, H प्लस आयन क्या करेगा, इसी वाटर के साथ मिल करके, इसी वाटर के साथ मिल करके एक नया कंपाउंड बनाएगा, एक नया एक आयंस बनाएगा, एक नया आयंस बनाएगा। इस आयंस को बोलते हैं हम लोग हाइड्रोनियम, हाइड्रोनियम बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोनियम बोलते हैं। तो याद रखना यहाँ पे। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो बात आ गया। क्या मेरे कॉन्सेप्ट में ऐसा है ना कि अगर वो एसिड होगा तो अपने एक्वा सॉल्यूशन में क्या प्रोड्यूस करेगा, H प्लस आयन प्रोड्यूस करेगा या फिर हाइड्रोनियम। तो याद रखना बच्चों कि हाइड्रोनियम प्रोड्यूस करता है, क्योंकि H प्लस आयन तो प्रोड्यूस करेगा ही करेगा। अब उसी सॉल्यूशन में क्या होता है, वाटर होता है, ये H प्लस वाटर के साथ मिलकर क्या बनाएगा, ये आयंस बनाएगा। इसी आयन का नाम क्या होता है, हाइड्रोनियम। यहाँ पे एच थ्री ओ प्लस है, एच थ्री ओ प्लस, और हमेशा क्या बनाएगा, वो पॉजिटिव चार्ज बनाएगा। कहाँ बनाएगा, एक्वा सॉल्यूशन में। बस में गया, ठीक। अब इसके आगे हम लोग समझेंगे कि जो एसिड जो है वो कितना टाइप का एसिड होता है। तो एसिड तो देखो बहुत टाइप का होता है, डिपेंड करता है सोर्स के ऊपर कि वो कहाँ से एसिड हम लोग को मिल रहा है। तो बेसिकली जो तुम लोग को जो सिलेबस में जो पढ़ना है वो तुम लोग को दो टाइप के एसिड पढ़ना है। एक पढ़ना है तुम लोग को ऑर्गेनिक एसिड, एक पढ़ना है तुम लोग को इनऑर्गेनिक एसिड। हम लोग ऑर्गेनिक एसिड किसको बोलते हैं और इनऑर्गेनिक एसिड किसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब इसको अच्छे से समझो, ठीक है। तो तुम लोग को जो बेसिकली जो पढ़ना है दो टाइप का एसिड पढ़ना है। एक होता है हम लोग का ऑर्गेनिक एसिड और एक होता है हम लोग का इनऑर्गेनिक एसिड। तो जैसे यहाँ पे तुम लोग का जो लिखा हुआ है, पहला पढ़ना हम लोग को इनऑर्गेनिक एसिड, ठीक है। हम लोग इनऑर्गेनिक एसिड किसको बोलते हैं, मतलब एक ऐसा एसिड जो हम लोग को मिनरल से मिलेगा। मिनरल से इन the source मतलब कि रॉक से, सॉइल से, है ना, रिवर से, वहाँ से जो हम लोग को एसिड मिलता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इनऑर्गेनिक एसिड बोलते हैं हम लोग, ठीक है। तो याद रखना यहाँ पे कि जो इनऑर्गेनिक जो बेसिक जो एसिड होता है वो सब का सब स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। जितना भी मेरा इनऑर्गेनिक एसिड होता है वो सारा का सारा स्ट्रॉन्ग। तो हम इसको बोल सकते हैं ये सब क्या होगा मेरा स्ट्रॉन्ग ACID होगा। ये सब स्ट्रॉन्ग ACID है, सिर्फ कार्बोनिक ACID को छोड़ करके, एक्सेप्ट कार्बोनिक ACID को, बाकी ये तीनों जो ACID होता है वो सब क्या होता है, स्ट्रॉन्ग ACID. अच्छा, यहाँ पे तुमको ये पहला ACID लिखा है, इसका नाम भी देखो लिख दिया है, है ना। इसका नाम होता है हाइड्रोक्लोरिक ACID, इसका नाम होता है सल्फ्यूरिक ACID, इसका नाम होता है नाइट्रिक ACID, ठीक है, और इसका नाम क्या होता है, कार्बोनिक ACID होता है। तो ये चारों का चारों क्या है हम लोग का इनऑर्गेनिक ACID है, जो वो हम लोग को मिनरल से मिलता है, जिसमें से ये जो तीन है, ये, ये जो तीनों ACID ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये तीनों का तीनों स्ट्रॉन्ग ACID होता है। अब स्ट्रॉन्ग किस बिना पे होता है वो अच्छे से हम बताते हैं। ये सपोज कर लो अगर हम लोग इसको आयोनाइज करते हैं, हम लोग जैसे सपोज कर लो इसको अगर हम लोग वाटर के साथ हम लोग मिलाते हैं, है ना, वाटर के साथ मिलाएंगे तो ये टूटेगा H plus में और टूटेगा Cl minus में टूटेगा, ठीक है, ये पहला वाला है ना। इसको भी अगर हम लोग वाटर से मिलाते हैं, है ना, तो ये पहला वाला टूटेगा। यहाँ पे देखो दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे लिखेंगे टू एच प्लस और ये अलग हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं हम लोग सल्फेट, यहाँ पे उठेगा माइनस टू। अब ये कैसे आ रहा है बस को खाली समझ लिख लो इसको अच्छा से, बस में आ गया। जी, इसको अगर हम लोग वाटर इसके अंदर हम लोग डालेंगे, है ना, तो अपने एक्वा सॉल्यूशन में क्या प्रोड्यूस करेगा अगर मिलाएंगे हम लोग तो, है ना, तो क्या बनेगा H plus, ये वाला H plus, अब बाकी ये जो एन ओ थ्री है ये अलग हो जाएगा, इसको बोलते हैं हम लोग नाइट्रेट, ये सब याद रखना, इसको बोलते हैं सल्फेट, इसको बोलते हैं नाइट्रेट, इसको बोलते हैं हम लोग क्लोराइड बोलते हैं। तो ये सब चीज़ को तुम लोग को याद रखना पड़ेगा। ये है क्लोराइड, ये है सल्फेट, ये है क्या है नाइट्रेट है। अगर इसमें हम लोग वाटर अगर मिलाएंगे तो ये भी क्या टूटेगा, टू एच प्लस और सी ओ थ्री, इसको बोलते हैं हम लोग कार्बोनेट बोलते हैं हम लोग। बस में गया। तो देखो ये सभी का सभी ACID है ना, ये क्या है सभी का सभी ACID है। और जो सब का जो सब ACID है तो सब के अंदर क्या प्रोड्यूस हो रहा है, H plus ion, तभी तो ये ACID होगा। ये देखो सब का सब क्या प्रोड्यूस कर रहा है, H plus ion. अगर ये H plus ion है तो ये सब क्या होता है, अनस्टेबल होता है। अगर हम इसी के अंदर अगर मिला देंगे क्या वाटर एच टू और, और मिला देंगे, मतलब उसी सोल्यूशन में, तो ये सब क्या बनाएगा, हाइड्रोनियम बनाएगा, है ना, क्या बनाएगा, हाइड्रोनियम। बस में आ गया। तो ये सब ACID है, तो ये H plus ion टूटा। अब ये अपनी एक्वा सॉल्यूशन में फिर से वाटर के साथ रिएक्शन करे, क्या बनाएगा, हाइड्रोनियम, जो तुम लोग को मालूम है। इसका नाम क्या होता है, हाइड्रोनियम आयंस, ठीक है। तो अगर ACID है तो H plus तो आयन तो बनाएगा ही बनाएगा, और साथ में क्या बनाएगा, एच थ्री ओ प्लस, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोनियम बनाएगा, ठीक है। अब जितना भी मेरा इनऑर्गेनिक ACID है वो सब का सब क्या होगा, स्ट्रॉन्ग ACID होगा। अब स्ट्रॉन्ग ACID यहाँ पे हम क्यों बोल रहे हैं, स्ट्रॉन्ग ACID इसलिए बोल रहे हैं कि सपोज कर लो यहाँ पे हम एक एच ले रहे हैं, हाइड्रोक्लोरिक ACID ले रहे हैं, सपोज कर लो हम एच ले रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे अगर सपोज कर लो हम हंड्रेड मॉलिक्यूल्स, हंड्रेड मॉलिक्यूल्स का मतलब अगर हम यहाँ बात करेंगे, अगर बोलेंगे यहाँ पे कि टू एच सी एल, तो इसको पढ़ेंगे हम लोग two molecules of H C L. अगर यहाँ पे लिखेंगे थ्री एच सी एल, तो इसका मतलब क्या हुआ, three molecules of H C L. तो यहाँ पे कितना लिखा हम, हंड्रेड एच सी एल, तो इसका मतलब हम बोलेंगे hundred molecules of H C L, ठीक है। तो जब इसको हम लोग वाटर के साथ मिलाते हैं, वाटर के साथ मिलाते हैं तो ये क्या होता है, हंड्रेड का हंड्रेड आयंस, मतलब हंड्रेड का हंड्रेड मॉलिक्यूल जो है वो आयंस में ब्रेक हो जाता है, आयंस में ब्रेक हो जाता है। अब ब्रेक होकर क्या बनाता है, हाइड्रोनियम। क्या बनाएगा, हाइड्रोनियम या फिर H प्लस आयन बनाएगा। बस में गया, ठीक है। या तो वो H प्लस और ये बनाएगा। तो इसमें देखो हम लोग स्ट्रांग क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि कोई भी एक ACID लो, कोई भी अगर हम लोग ACID लेंगे, ठीक है, तो कोई भी अगर हम लोग ACID लेंगे, अगर हम लोग उसको तो वाटर से मिलाएंगे तो पूरा कंप्लीटली मतलब हंड्रेड का हंड्रेड जो ये मॉलिक्यूल्स है अपने आयंस में टूट जाएगा, तभी उसको हम क्या बोलेंगे, ACID बोलेंगे और स्ट्रॉन्ग ACID बोलेंगे, एक्सेप्ट सिर्फ कार्बनिक ACID को। क्लियर इतना बात, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा क्लासिफिकेशन ऑफ जो हो गया तुम लोग का एक इनऑर्गेनिक ACID के ऊपर हो गया। तो ये रहा तुम लोग का डेफिनेशन, और ये रहा तुम्हारा एग्जाम्पल इनऑर्गेनिक ACID का, ठीक है। अब ये सब जितने भी ACID सब क्या प्रोड्यूस करा देखो तो H प्लस आयन प्रोड्यूस करा, तभी तो वो ACID होगा। अब ये H प्लस आयन क्या करे, अपने एक्वा सॉल्यूशन में वाटर के साथ मिलकर क्या बनाएगा, हाइड्रोनियम बनाएगा। ऐसे क्या, ये H three O plus ion बनाएगा, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, हाइड्रोनियम बोलते हैं। क्लियर इतना बात, ठीक। अब आते हैं हम लोग इनऑर्गेनिक ACID के ऊपर कि हम लोग, सॉरी ऑर्गेनिक ACID के ऊपर कि हम लोग ऑर्गेनिक ACID किसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है। चलो अब इसको अच्छे से देखो और कॉपी कर लो।